नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे DELED result 2022 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 1 अगस्त 2022 की बड़ी अपडेट में। सबसे पहले बात करेंगे आज की breaking news. PNP latest update को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। DELED प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ semester result की लेटेस्ट अपडेट को देखेंगे। लेकिन इस समय की दोस्तों एक और बड़ी अपडेट पहले हम आपके सामने रखना चाहेंगे। जी हाँ दोस्तों, न्यूज़पेपर के माध्यम से क्या बड़ी अपडेट आ रही जरा देखिए। साल भर गिरोह का सरगना प्रयागराज में बैठकर कानपुर और वाराणसी में करा रहा था नकल। जी हाँ दोस्तों, इस अपडेट को देखेंगे तो भैया प्रयागराज से सब कुछ होता है, आपको पता है, सारी कोचिंग बड़ी बड़ी प्रयागराज में। उसके बाद अगली अपडेट जरा देखिए। टीजीटी पीजीटी भर्ती परीक्षा जल्द होगी, तैयारियां हुई हैं तेज। जी हाँ दोस्त, ये भी एक बड़ी खबर है टीजीटी और पीजीटी को लेकर। और उसके बाद दोस्तों आप इस अपडेट को देख सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों जो हमारा रिजल्ट है कैसा शो करेगा, ठीक है, ये आप देख सकते हैं रिजल्ट हमारा यूपी DELED का semester एग्जाम का जो रिजल्ट आएगा कुछ ऐसा ही दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर रिजल्ट का स्टेटस पास लिख के आ रहा है तो भैया आपके बल्ले बल्ले हैं। अगर यहाँ फेल आ गया तो मतलब आपकी बैक लग गई है। बैक लगने के दोस्तों दो कारण हो सकते हैं। एक तो ये कि अगर आप ठीक से पढ़ाई नहीं किए हैं, एक्सटर्नल में अगर आपकी बैक लग गई, फेल हो गए, या दोस्तों कभी-कभी कॉलेज की लापरवाही के चक्कर में प्रैक्टिकल में नंबर कम ज़्यादा हो जाता है तो आपकी बैक लग जाती है। ठीक है, तो ये दोस्तों दो रीजन हो सकता है आपके बैक लगने का। कभी-कभी आपके टीचिंग के नंबर नहीं कॉलेज वाले भेजते हैं या कुछ दिक्कतें हो जाती हैं तो भी आपकी बैक लग जाती है। ठीक है, तो ये दोस्तों अपडेट थी। तो रिजल्ट का स्टेटस क्या होना चाहिए, पास आएंगे तो आप ठीक है निकल गए। तो चलिए एक एक करके आज की तमाम बड़ी अपडेट्स को देखेंगे। वीडियो के अंत में आपको बता दें रिजल्ट डाउनलोड करने का पूरा तरीका भी हम आपको बताएंगे। एक और दोस्तों बड़ी खबर जरा देख लीजिए, पर्चा लीक होने से निरस्त करना पड़ा था यूपी टेट का पेपर। तो क्या अब आपके मन में सवाल होगा कि क्या लेखपाल का पेपर निरस्त हो सकता है? देखिए काफ़ी बच्चे लेखपाल का पेपर इस बार दे नहीं पाए, ठीक है, तो वो बच्चे तो बिल्कुल चाहते हैं भैया पेपर रद्द हो जाए, दोबारा से पेपर हो, फिर से आवेदन हो। लेकिन आपको बता दें आवेदन दोबारा नहीं होता। यूपी टेट का भी दोस्तों पेपर जो रद्द हुआ था, दोबारा से आवेदन कहाँ हुआ था, उन्हीं बच्चों को तो मौका मिल पाया था ना। एक और दोस्तों बड़ी खबर जरा देखिए, यूपी टेट की अपडेट है कि मदरसों में अब यूपी टेट से होगी शिक्षक भर्ती, मंत्री ने बताई योगी सरकार की योजना, सिर्फ इन्हें मिलेगी छूट। पूरी अपडेट को देखेंगे। सड़क हादसे में प्रधानाध्यापक की मौत हुई है, बच्चे व शिक्षकों ने जताया शोक। तो गाइस आजकल सड़क हादसे बहुत हो रहे हैं, तो जरा ध्यान रखिए आप लोग अपना, ठीक है, लापरवाही नहीं करनी है। मोबाइल में रिजल्ट कैसे डाउनलोड करें, मात्र दो सेकंड में डाउनलोड कर पाएंगे रिजल्ट। वीडियो के अंत में पूरा प्रोसेस हम एक एक स्टेप बताएंगे कि भैया अगस्त का क्या मैटर है। और आपको बता दें इसी सप्ताह रिजल्ट अब जारी कर दिया जाएगा, ये बड़ी खुशखबरी हम आपके सामने रख रहे हैं। तो काउंटडाउन शुरू हो गया, रिजल्ट अब किसी भी वक्त जारी हो जाएगा। लिंक कमेंट बॉक्स में जो दिए हैं वो किसी भी समय एक्टिवेट कर दिए जाएंगे और आपका प्यारा सा रिजल्ट आपका रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालते ही खुल जाएगा। ठीक है, तो भैया तैयारी शुरू कर दीजिए, भगवान से प्रार्थना प्रार्थना कर लीजिए कि रिजल्ट बेहतर आए, क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है आपका पेपर अच्छा होता है, इनकी लापरवाही के चक्कर में काफ़ी बच्चों की बैक आ जाती है, कॉपी गलत चेकिंग या कुछ दोस्तों दिक्कतें होती है जिस वजह से बच्चों की बैक आ जाती है। और आपको दोस्तों बता दें रिजल्ट के लिए सिर्फ D L Ed result dot com, जी हाँ दोस्तों इस वेबसाइट का नाम लिख लीजिए, याद कर लीजिए, तो इस वेबसाइट के माध्यम से ही आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर पाएंगे। बाकी फेल छात्रों के लिए जो भी बड़ी खबर होगी हर एक अपडेट को हम आप तक पहुंचाएंगे। लेखपाल भर्ती परीक्षा परिणाम को लेकर बड़ा अपडेट है, यहाँ चेक करेंगे पूरी डिटेल्स को। तो पहले इस अपडेट को जरा देखते हैं कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2021 को पर्चा लीक होने के कारण निरस्त करना पड़ा था। यह परीक्षा नवंबर 2021 में आयोजित की गई थी। इस परीक्षा में बड़े पैमाने पर हुई धांधली का खुलासा भी एसटीएफ ने ही किया था। परीक्षा में धांधली का मामला सामने आते ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने परीक्षा निरस्त करने पूरे मामले की जांच के आदेश दे दिए थे। इस मामले में एसटीएफ ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी प्रयागराज संजय उपाध्याय और पर्चा छापने वाले प्रिंटिंग प्रेस के मालिक राय अनूप प्रसाद को भी गिरफ्तार किया था। इन दोनों के खिलाफ अब न्यायालय में आरोप पत्र भी दाखिल किया जा चुका है। जी हाँ दोस्तों, इतना बड़ा पेपर तुरंत निरस्त कर दिया गया था। उसके बाद अगली अपडेट जरा देखिए। राजस्व लेखपाल के आठ हजार पचासी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से रविवार को आयोजित की गई मुख्य परीक्षा का अंतिम चयन परिणाम अगले साल मार्च तक घोषित किए जाने की संभावना है। हालांकि मुख्य परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के आधार पर अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग अगले तीन माह में हो सकेगी। वहीं मुख्य परीक्षा का पेपर लीक होने की अफवाहों के बीच आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार ने कहा कि प्रदेश के किसी भी परीक्षा केंद्र से पेपर लीक होने की कोई शिकायत नहीं मिली है। मुख्य परीक्षा रविवार को प्रदेश के 12 जिलों के 501 केंद्रों पर सुबह 10 से लेकर 12 बजे तक संपन्न हुई। परीक्षा राजधानी लखनऊ, आगरा, अलीगढ़, अयोध्या, गोरखपुर, झांसी, कानपुर नगर, मेरठ, मुरादाबाद, प्रयागराज और वाराणसी में आयोजित हुई। मुख्य परीक्षा के लिए दोस्तों दो लाख सैंतालीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, जिसके सापेक्ष दो लाख बारह हजार आठ सौ तिरसठ अभ्यर्थी इम्तिहान में शामिल हुए। काफी बच्चों ने दोस्तों पेपर छोड़ दिया। दो लाख बारह हजार आठ सौ तिरसठ में से आठ हजार पचासी बच्चों को नियुक्ति पत्र मिलेगा। ठीक है, आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार ने बताया कि मुख्य परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं की स्कैनिंग और मूल्यांकन के आधार पर डेढ़ गुना अभ्यर्थियों की शॉर्ट लिस्टिंग अगले तीन माह में होगी। इसके बाद अभ्यर्थियों के अभिलेखों के सत्यापन के आधार पर अंतिम चयन सूची अगले मा-, साल मार्च तक जारी हो सकेगी। तो भैया कितना समय लग रहा है अगले साल मार्च तक, ठीक है। तो ये दोस्तों पूरी अपडेट है। उसके बाद जरा देख सकते हैं मदरसों में अब यूपी टेट से होगी शिक्षक भर्ती। तो हर जगह दोस्तों अलग-अलग अपडेट आ रही है। समय के साथ अगर आप अपने आप को अपडेट नहीं करेंगे तो दिक्कत होगी। जैसे मोबाइल में दोस्तों रोज अपडेट आता रहता है ना, कभी व्हाट्सअप का आ गया, इंस्टाग्राम का आ गया, फेसबुक का आ गया, ठीक है। उसके बाद जरा इस अपडेट को देखिए, कानपुर देहात से एक दुखद खबर है।
मलासा ब्लॉक बहावपुर प्राथमिक विद्यालय में तैनात प्रधानाध्यापक धर्मेंद्र गुप्ता, बावन वर्ष इनकी उम्र है कि शुक्रवार सुबह भौंती बाईपास के पास हादसे में मौत हो गई। वह कानपुर के दामोदर नगर में रहते थे। रोज की तरह बाइक से विद्यालय आ रहे थे। उनकी मौत की खबर मिलने पर विद्यालय में शोक की लहर दौड़ गई। जी हाँ दोस्तों, हुआ क्या कि धर्मेंद्र के भाई देवेंद्र गुप्ता ने बताया कि पहिया पंचर होने से बाइक अनियंत्रित हो गई और डिवाइडर से दोस्तों टकराने के बाद हेलमेट निकलकर गिर गया। इससे गंभीर चोट आने से भाई की मौत हो गई। साथ में मौजूद अंगदपुर प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक भी घायल हो गए। इसीलिए दोस्तों आपसे कहते हैं कि अगर हेलमेट लगाई तो एक बढ़िया क्वालिटी का लगाइए, नहीं तो मत ही लगाइए। पुलिस से मत बचिए, अपनी ज़िंदगी को बचाइए। सोचिए आज इनकी जान इसी वजह से गई है, इनका हेलमेट ठीक नहीं था। ठीक है, वो निकल गया, क्या मतलब वो ऐसे हेलमेट का। उसके बाद दोस्तों DELED का रिजल्ट कुछ ऐसा ही प्यारा सा आपका भैया शो होगा। चलिए अब हम पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताते हैं कि रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना। बाकी आप ये सब देख सकते हैं। पेपर आउट की ये सब खबरें बच्चों को बार बार दिक्कत करती है, जो बच्चे मेहनत करते हैं। सोचिए आठ हज़ार पचासी बच्चों के साथ ये बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। काफ़ी दोस्तों बच्चे ऐसे होंगे जिनको भैया पेपर आउट वाला मिल गया होगा, वो बेहतर तैयारी किए होंगे और उनका स्कोर अच्छा आ जाएगा। तैयारी क्या, वही नकल मिल गया उसी से, ठीक है, सब मामला सेट कर दिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो के अंत में आप देख लेते हैं कि आपको अपना DELED का रिजल्ट कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर में गूगल ओपन करना है और सर्च क्या करना है जरा देखिए, D E L E D R E S U L T dot में C O M, D El Ed result dot com. जैसे दोस्तों आप इस वेबसाइट को सर्च करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने वेबसाइट आएगी DELED result 2022। आपको सिंपल से इसको क्या करना है, ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं DELED first semester, second, third, fourth semester result का लिंक दिया गया है। ठीक है, तो वेबसाइट का नाम यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर सिंपल सा क्लिक here पर हम क्लिक करेंगे। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे वेबसाइट का अगला पेज ओपन होगा जहाँ पर ये सब रिजल्ट की जानकारी दी गई है। DELED 2021 बैच, 19 बैच, 18, 17 बैच का रिजल्ट यहाँ से डाउनलोड करें। ठीक है, तो जरा इस अपडेट को देखिए। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे रिजल्ट किसी भी सेमेस्टर का, तो सारे लिंक अपने आप ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1 अगस्त सोमवार 2022 टुडे ब्रेकिंग न्यूज में बात करेंगे कि क्या DELED के रिजल्ट का लिंक एक्टिवेट हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं लिंक एक्टिवेट सून का दोस्तों हमें अपडेट मिल रहा है। लेकिन आपको बता दें आज 1 तारीख है, अब लिंक किसी भी समय एक्टिवेट कर दिया जाएगा, तो अब आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करना है। ठीक है, तो नज़र बनाए रखिए, लिंक अब किसी भी समय एक्टिवेट कर दिया जाएगा और आप अपना रिजल्ट बेहद आसान तरीके से D El Ed result dot com website के माध्यम से डाउनलोड कर पाएंगे। रिजल्ट आपका दोस्तों दिखेगा कैसा, देखिए एक यहाँ पर ऐसे नोटिस आएगी जहाँ पर हर एक बैच की अपडेट होगी, उसके बाद अगली दोस्तों अपडेट होगी। यहाँ पर देख सकते हैं रिजल्ट आपका ऐसा कुछ प्यारा सा शो करेगा। ये स्कूटनी रिजल्ट है, ये semester result है, तो हर जानकारी आपको D El Ed result dot com website पर मिल जाएगी। तो ऑल the best आप सभी छात्रों को रिजल्ट के लिए।